नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि हम कुछ वीडियो से बता रहा हूं मैं आपको कि सूर्य पे दृष्टि अगर विभिन्न ग्रहों की हो और सूर्य विभिन्न ग्रहों की राशि में हो तो क्या प्रभाव होता है और कैसे फल मिलते हैं। ये जो फल मैं आपको बता रहा हूं ये फल सारावली में लिखे हुए हैं। आप सारावली किताब ले सकते हैं कल्याण वर्मा की, वहां पर पढ़ सकते हैं। पढ़ के आपको आइडिया लग जाएगा कि कैसे ये सारे फल दिए जाते हैं। इसके अंदर बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो भी फल इसमें लिखे हुए हैं इनके बारे में, सूर्य की दृष्टि के बारे में और सूर्य कहाँ पर है इस बारे में, वो बिल्कुल सटीक बैठते हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि सूर्य अगर शनि की राशियों पे हो, मकर राशि पे हो, कुंभ राशि पे हो और मीन राशि पे हो तो किस तरह के फल मिलते हैं। तो पहले आते हैं और हम देखते हैं कि सूर्य अगर मकर राशि में है आपकी कुंडली में तो कैसे फल आपको मिलेंगे। यानी राशि पे होते ही कुछ फल आपको मिलते हैं। दशा की बात तो अलग है, लेकिन किसी ग्रह का किसी राशि पे होने का फल ही अलग है। वो क्या फल मिलते हैं अगर सूर्य मकर राशि में हो तो, तो उसमें कहा है लुब्ध कु स्त्री सख्त कुकर्म संवर्धित से तृष्णश्च बहु कार्यरतो भीरुर्विहीन बंधुश्चल प्रकृति। यानी ये कहते हैं कि अगर किसी की कुंडली में सूर्य मकर राशि में है तो ऐसा जातक लोभी होता है, अच्छी स्त्री से प्यार करने वाला नहीं होता। देखिए इसकी लैंग्वेज पे मत जाइए, क्योंकि शास्त्रों में जो लैंग्वेज लिखी होती है वो बहुत स्पष्ट लिखी होती है, उतना उसका मीनिंग नहीं होता। फिर भी आप उसको ले सकते हैं कि मकरगत सूर्य हो, मकर राशि में सूर्य हो तो ऐसा इंसान थोड़ा लोभी होता है, ग्रीडी होता है, अच्छी स्त्री से प्यार नहीं करता, मतलब अच्छे आचरण वाली स्त्री से प्यार नहीं कर पाता, खराब आचरण वाली स्त्री से प्यार करता है, कुकर्म में बढ़ोतरी होती है उसके, असंतोषी होता है, कभी भी वो संतोषी नहीं हो पाता, संतोष नहीं मिल पाता उसको लाइफ में, कई काम करने वाला होता है, डरपोक होता है, चंचल प्रकृति का होता है और बंधुओं से रहित होता है, उसके छोटे भाई बहन वगैरह उसके नहीं होते। उसके अलावा वह घूमने का शौकीन होता है, कम मनोबल वाला होता है, पराक्रम कम होता है उसके अंदर, अपने लोगों को नाराज कर देने वाला होता है, उसी कारण हानि उठाने वाला होता है। जब अपने लोगों को नाराज कर देते हैं तो उसी कारण से वो हानि उठाने वाला होता है, अधिक खाने वाला होता है। तो यह था सूर्य का मकर राशि में फल। अगर सूर्य कुंभ राशि में हो तो क्या फल मिलते हैं, उसके लिए कहा गया है हृदोगी बहुसत्व सताम विगरियोति रोश्च परदारानाम सुभगय कर्म स्वीति निश्चितो भवति। कहते हैं कुंभगत सूर्य हो तो हृदय रोगी बनता है। हृदय रोगी बहुसत्व, बहुत मनोबल वाला होता है ऐसा व्यक्ति, उसका मनोबल बड़ा स्ट्रांग होता है, इमोशनली बहुत स्ट्रांग होता है वो।
विगर्यो अतिरोषश्च, सज्जनों द्वारा निंदनीय होता है, अधिक क्रोधी होता है। परदारानाम सुभगे, परदारानाम मीन्स के परायों की स्त्री में लोकप्रिय होता है, दूसरों की स्त्रियों में लोकप्रिय होता है। कर्म स्मृति निश्चितो भवती, काम के विषय में निश्चित विचार रखने वाला होता है। फिर कहते हैं दुख प्रयो अल्पधन, यानी दुखी रहने वाला, अल्पधन, अल्पधन मीन्स कम धन वाला होता है। शटश्चरितो सौहर्द मलिन मूर्ति, कच्ची दोस्ती वाला, मैले शरीर वाला होता है, चुगलखोर होता है और कठोर प्रलाप करने वाला होता है। तो ऐसा व्यक्ति के अच्छा नहीं होता अगर जिसका सूर्य कुंभ राशि में है। सूर्य अगर मीन राशि में है तो क्या फल मिलते हैं, यानी गुरु की राशि में सूर्य है। सुहदाम संग्रहशील स्त्री प्रीत्या लब्ध सौख्य संभार, प्राज्ञो बहु शत्रुधन सुखोदयी भवती धन कीर्त्या। यानी मीन राशि में सूर्य हो तो ऐसा व्यक्ति मित्रों की मित्रता अर्जित करने वाला होता है, स्त्री के प्यार से सुख पाने वाला होता है, विद्वान होता है, शत्रुनाशक होता है, सुखी होता है, धनी होता है और कीर्तिमान होता है। उसके अलावा उत्तम लायक पुत्रों वाला होता है, यानी उसकी संतान जो होती है वो उसका कहना मानती है, वो उसके कहे में चलती है, वो उसका आदर करने वाली होती है। योग्य सेवक वाला होता है, बहुत सुखी होता है, समृद्ध होता है, पानी के माध्यम से धन कमाने वाला होता है। अगर किसी का सूर्य मीन राशि में है तो पानी के माध्यम से अगर धन कमाए तो या बिजनेस करे पानी से संबंधित, तो उसको बहुत लाभ होता है। बहुत भाइयों वाला होता है, पर उसे गुप्त रोग की संभावना हो सकती है अगर सूर्य किसी का मीन राशि में है। इसमें एक चीज और है कि सूर्य मान लिया शनि की राशि में है, चाहे वो मकर में बैठा है चाहे वो कुंभ में, कुंभ में बैठा है, तो उसके तो मतलब मैंने आपको बता दिए कि शनि मकर राशि में हो सकता है तो कैसे फल देगा, शनि कुंभ राशि में हो तो कैसे फल मिलेंगे। लेकिन शनि इन राशियों में हो और उस पर दृष्टि का प्रभाव भी हो तब कैसे फल मिलेंगे, ये भी एक सोचने वाला विषय है। तो शनि अगर मकर राशि या कुंभ राशि में है और उस पर चंद्रमा की दृष्टि हो तो ऐसा व्यक्ति माया करने में चतुर बनता है, अपना सुख व धन नष्ट करने वाला होता है। मंगल से दृष्ट हो, यानी शनि सूर्य शनि की राशि में बैठा हो और मंगल से दृष्ट हो तो शत्रुओं व रोग से पीड़ित होता है, शत्रुओं के साथ संघर्ष में हथियार की चोट खाने वाला होता है, विकलांग होता है ऐसा व्यक्ति। वह व्यक्ति जिसका सूर्य शनि की राशियों में है और बुध से दृष्ट है तो वो शूरवीर होता है, दूसरों का धन चुराने वाला होता है, कम ठोस अंगों वाला होता है। ऐसा व्यक्ति जिसका सूर्य शनि की राशि में है, चाहे मकर में हो चाहे कुंभ में हो, लेकिन गुरु से दृष्ट हो, तो वैसा व्यक्ति शुभ कार्य करने वाला होता है, बुद्धिमान होता है, सबको सहारा देने वाला होता है, प्रसिद्ध होता है और स्वाभिमानी होता है। ऐसा व्यक्ति, ऐसा जातक जिसका सूर्य शनि की राशियों में है और शुक्र से दृष्ट है, तो वह व्यक्ति शंख, मूंगा, मणि बेचने से जीविका चलाने वाला होता है। स्त्रियों से धन प्राप्त करने में उसको ज्यादा सफलता मिलती है, समृद्ध होता है, सुखी होता है। और शनि दृष्ट सूर्य हो, क्या मतलब कि सूर्य शनि की राशियों में हो और शनि से दृष्ट हो, तो ऐसा व्यक्ति समस्त शत्रुओं का नाश करने वाला, राजा द्वारा सम्मान मिलने वाला और उत्साह पाने वाला होता है। तो ये था सूर्य का विभिन्न राशियों पे फल। सूर्य विभिन्न राशियों में है तो क्या फल मिलेगा, और सूर्य विभिन्न राशियों में है और उस पर अलग अलग ग्रह की दृष्टि है तो क्या फल मिलेगा। आशा करता हूं आप लोगों को समझ आया होगा। समझ आया हो तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और इसके अलावा मैं छोटा सा एक सूचना देना चाहता हूं कि हम लोग जल्द ही advance astrology, remedial astrology, profession, match making, इन पे कोर्स शुरू करने जा रहे हैं। जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं वो अपना नाम देके एनरोलमेंट करा सकते हैं दिए गए नंबर पे। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।